नमस्कार, मैं हूँ ज्ञानेंद्र शुक्ला। प्रयागराज के दुर्दांत माफिया अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ का तो अंत हो गया है, लेकिन उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल के एक और माफिया डॉन को उसके अंजाम तक पहुँचाने की बड़ी और कड़ी चुनौती अभी भी बनी हुई है पुलिस, कानून व्यवस्था और न्याय तंत्र के लिए। यह है माफिया सरगना मुख्तार अंसारी। शनिवार यानी 29 अप्रैल का दिन कानून को चुनौती देने वाले इस डॉन के लिए बेहद चुनौतीपूर्ण दिन होने वाला है, क्योंकि इसी दिन गैंगस्टर के मामले में गाजीपुर जिले की एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट अपना फैसला सुनाएगी। इस केस में मुख्तार अंसारी के अलावा उसका भाई और बीएसपी सांसद अफजाल अंसारी भी आरोपी है। दरअसल 22 नवंबर सन 2007 को मोहम्मदाबाद पुलिस ने भांवरकोल और वाराणसी के मामले के गैंग चार्ट में सांसद अफजाल अंसारी और मुख्तार अंसारी को शामिल करते हुए गिरोहबंद अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज कराया था। दोनों भाइयों के खिलाफ मोहम्मदाबाद थाने में क्राइम संख्या दस सौ इक्यावन और दस सौ बावन दर्ज की गई थी। इस मामले में सांसद अफजाल अंसारी इस वक्त जमानत पर चल रहे हैं। मामले में बीते साल 23 सितंबर को सांसद अफजाल अंसारी और मुख्तार अंसारी के खिलाफ अदालत में प्रथम दृष्टया आरोप तय किए गए थे। इसके अलावा गैंगस्टर लगाने में वाराणसी के चर्चित नंद किशोर रुंगटा अपहरण केस को भी आधार बनाया गया, जो वीएचपी के पदाधिकारी थे और बड़े कोयला कारोबारी थे, जिन्हें माना जाता है कि उनका अपहरण किया गया और उसके बाद उनकी हत्या कर दी गई। अभियोजन की तरफ से 1 अप्रैल को इस मामले में बहस पूरी हो गई थी। इसमें फैसला पिछले 15 अप्रैल को ही आना था, लेकिन पीठासीन अधिकारी अवकाश पर थे, इस वजह से इस मामले में फैसला टल गया था, जिसे अब 29 अप्रैल यानी शनिवार को सुनाया जाना है। गौरतलब है कि पिछले साल 15 दिसंबर को गाजीपुर की एमपी एमएलए कोर्ट ने 1996 में गैंगस्टर एक्ट के तहत दर्ज हुए मामले में पूर्वांचल के Mafia Don Mukhtar Ansari को दोषी करार देते हुए 10 साल की सजा सुनाई थी। उसके साथ ही उसके साथ ही भीम सिंह को भी 10 साल की सजा दी गई थी। साथ ही कोर्ट ने इस पर 5 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया था। तब सरकारी वकील नीरज श्रीवास्तव ने मीडिया से जानकारी दी थी, ये जानकारी साझा की थी कि मुख्तार अंसारी के खिलाफ यूँ तो 54 केस दर्ज हैं, लेकिन गैंगस्टर एक्ट के मामले में कार्रवाई के लिए 5 केस को आधार बनाया गया था, जिसमें इसको सजा मिली। इन 5 में से 2 वाराणसी, 2 गाजीपुर और एक मामला चंदौली जिले से जुड़ा हुआ था।
सजा सुनाए जाने के वक्त मुख्तार अंसारी खुद कोर्ट में मौजूद नहीं था, क्योंकि वो मनी लॉन्ड्रिंग केस में प्रयागराज में ईडी की 10 दिन की कस्टडी रिमांड पर था। चूंकि किसी भी मुकदमे में जब फैसला सुनाया जाता है अदालत में तो ये नियम है कि उस दौरान आरो-, आरोपी जिसको लेकर फैसला सुनाया जाना है, जिसे सजा दी जानी है या उसके बारे में जो भी फैसला आना है, वो आरोपी कोर्ट में, उन सारे आरोपियों की कोर्ट में मौजूदगी जरूरी होती है। इसीलिए प्रयागराज के ईडी के दफ्तर में ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का बाकायदा बंदोबस्त किया गया था। इसमें वीडियो और ऑडियो क्वालिटी और इंटरनेट कनेक्शन जो है बेहतर रहे, पुख्ता रहे, इसको लेकर खास तवज्जो दी गई थी। बहुत ध्यान रखा गया था इस बात का, इस पहलू का। फैसले से पहले मुख्तार अंसारी घबराया हुआ नजर आ रहा था, खासा विचलित था मुख्तार अंसारी। उसने केस का फैसला आने तक, अ, पूछताछ न किए जाने की गुजारिश भी ईडी के अफसरों से की थी। अदालत ने जैसे ही इस मामले में, अ, जैसे ही उसको सजा का ऐलान किया तो ये माफिया डॉन फफक पड़ा। बड़ा एक अचरज भी हुआ उस वक्त जो ईडी के अफसर वहां पर सूत्र मौजूद थे, अ, उन्हें हैरानी भी हुई कि लोगों को खून के आंसू रुलाने वाला माफिया खुद रो पड़ा है। दो साल पहले ही पंजाब की तत्कालीन कांग्रेस की सरकार और यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार के बीच भी इसी माफिया की वजह से तनाव के हालात बने, रस्साकशी होती हुई नजर आई थी। तो इस माफिया और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दरमियान भी अदावत रही है और ये अदावत खासी सुर्खियों में रही है। सत्ता के, सियासत के गलियारों में ये अदावत सुनाई देती रही। इस माफिया सरगना के लिए आने वाले दिन और भी कठिन हैं, क्योंकि इसके खिलाफ दर्ज जो 10 मामले हैं उनमें सुनवाई की प्रक्रिया चल रही है। इन मामलों में जैसे ही सुनवाई की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, ये माना जा रहा है कि ये गले की इसके फांस बन सकते हैं। इन मामलों से जुड़े हर पहलू से हम आपको जल्द वाबस्ता कराएंगे, हर आयाम से आपका परिचय कराएंगे। आप बने रहिए PTC News उत्तर प्रदेश के साथ। नमस्कार।